अलवर में भयंकर प्रदूसर्ण लेकिन कारेवाई सुन जहां अवदोगी छेत्र एमाईये में आना हो तो संभाल कर आना कहीं आप भी दमा, अस्थमा, टीवी या छै रोग, कैंसर वा स्वास सम्मंधित बीमारियों के सिकार न हो जाएं अलवर जिले के दो दो वन पर्यावरण मंत्री वा सम्मंधित प्रदूसर्ण विभाग अजिकारी वा अलवर जिला प्रसासन का मुखिया गहरी नीन में सोया हुआ है अगर आप अवदोगी छेत्र एमाईये में आ रहे हैं तो सोच समझ कर आना कहीं आप भी टीवी, छे रोग, दमा, अस्तमा, कैंसर, स्वास सम्मंधित गंभीर विमारियों के सिकार हो सकते हैं क्योंकि अलवर जिले के दो दो वन पर्यावरण मंत्री सम्मंधित प्रदूसर्ण नियंतर विभाग अजिकारी वा अलवर जिले के प्रशासन का मुखिया जिला कलेक्टर अपने कार्याले में बैठ कर ड्यूटी पका रहे हैं जिनको आम जनता से कोई लेना देना ही नहीं क्या अलवर जिले के प्रशासनिक विभागी अधिकारी राजस्तान सरकार के आगे नतमस्तक है जिनको आम जनता के स्वास के साथ खिलवार कर रही फैक्टरी से निकलने वाला काला धुआवा कैमिकल यूगत गंदे पानी में छोड़ा जाने वाला जहरिला पानी नहीं दिखता जिससे पीने योग के भूमी का जल भी दूसीत हो जाने से पीने योगिन नहीं बचा जिसका असर अस्थानी ग्रामी लोगों पर पढ़ रहा है लेकिन विभागी अधिकारी के कानों पर जू तक नहीं रेंगती और दूगिक शेत्र एमाईये में इसीत वेस्टन क्राफ्ट पेपर मिल फैक्टरी करीब आठ महीनों से प्रदूसर का कहर बरसा रही है जिसकी सिकायत कई बार प्रदूसर नियंतर विभाग अधिकारी को दे कर आउगत कराएगे जिसकी मिली भगत से फैक्टरी प्रदूसर का कहर बरसा जा रहा है जिनके विरुद प्रदूसर नियंतर विभाग के अधिकारी कारिवाई करते नहीं जिससे फैक्टरी परवंदकों के हौसले बुलंद है जबकि यहां करीब 5,000 लोगों की आबादी बसी हुई है जो दमे अस्थमा कैंसर टीवी जैसी गंभीर बिमारियों के सिकार हो रहे हैं जबकि अलिए प्रवंदकों के लिए लोगों के सिकारी बाता है